ही प्रेंड, आज मैं आपको दिखाऊंगे इस कार्ड के हल्प से मारे किस तरह की रिजैंग बनकर तयार होगी तो टू कलर का मेरा कार्ड है और ग्रीन कलर कार्ड है इसको में एक नंबर पे सेट करूगी और कार्ड में लूपिंग किस तरह से की जाती है वो भी आपर बताऊंगी आपको तो कार्ड को हम पहले एक नमबर पर सेट कर देते हैं यह मिरा वाटसप नमबर है किसी कुछ भी कुईरी है निटिंग मशीन लेनी है या क्लास लेनी है निटिंग मशीन का कोई भी पार्ट जैसे की कार्ड वगरा आपको लेने तो आप मुझे इस नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं या वाटसप कर सकते हैं तो कार्ड को मैंने एक नमबर पर सेट कर दिया है लेकिन अब हमें इसमें लूपिंग कर रही है तो क्या होगा कि यह हम ऐसे सेट नहीं कर सकते हैं तो हम कार्ड को पहले बहार की तरफ बोड़ा सा लिकालेंगे इस तरह अब यह हमारे क्लिप होते हैं कार्ड क्लिप होलते हैं इनको लगाएंगे तो इस तरह सेट करने ही का अब दूसरा भी हम ऐसी लगाएंगे पहले हम इसको लगा लेते हैं अब यह वाले दो डो पॉइंट है इसको इस पर रखेंगे इस तरह से हलका प्रेशर देखिए इस तरह से बंद करवेंगे अब दूसरा वाला भी मुझे इस तरह से लगाना है अब यह पीछी की साइड है यहाँ यहाँ पर अब यहाँ पर इसे बसाइएंगे कि यह वाला जो काड़ है इसके ओपर आप यह वो लें हम इस तरह से और इसको दूसरे बन कर दिए तो इस तरसी क्लिप मैंने लगा लिया कार्ड क्लिप अब वापस हम कार्ड को एक नमबर के सेट करें दी हूंुकर कि हमारी मारी एक डाधयों जीपूंत करनों कार्ड लांगे नमबर के लिए जीब है एक नमबर के हो गया है करें मैं आपको एक बार ना इस कार्ड में दिखा देती हूं किस तरह से मैच करना है नीची के दो होल और उपर के दो होल इनको मैच्च करना है ऐसे यहां पर और इस साथ के दो होल और को पुर्पिर वा से आंगाने करकि इस तरह से cricket के मैच्फ करने हैं उपर और नीचे की यह देखिए हमें कार्ड को फिर चलाता है फिर दिखाती है आपको नोप को हम दो नंबर पर करेंगे तर दूसरी कलर का दागा लगांगी वा दावी को इस तरह से पकड़ करके लगाने है जब तक की नीडल में सेट ना ओजाए बीच वाला बटन दबा देंगे अभी दागा नीडल में सेट हो गया है तो दावी के चोड़ को कार्ड को पुर चलाता है तो जहां तक मुझे डिजाइन बनानी थी मैंने बना ली है इस तरह से दूस्ते कलर का धागा निकाल देंगे और कैरिज को हम नॉर्मल पोजीशन पर पादेंगे ऐसे कुब प्लेञ जाई चला लेंकर दिखाते कि इस तरह बनकर त्यार होगा अब इसके उपर प्लेञ चयूम्स कैनल को सब्सक्राइब कीची और वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन दबाएं थांक यू